दोस्तो यहां पर एक चीता ने भालू को मारा और भालूँ ने चीता को मारा और इस वीडियो में देख सकते हैं कि इस दोनों टाइगर को इस भालू का स्ञाइज देखके इस इसकी फटने लग रहे हैं, लेकिन इस भालू की तो जिन्दगी खत्रे में बढ़ गई है क्योंक इसके पीछे तीम-टीम टाइगर पड़ गया है और इस भालू को अपने जान लगाने से बेतर अपनी जान दे बैठा ये दोनों चीतों को देख सकते हैं कि आपस में कैसे लड़ रहे हैं और ये वीडियो सुट करने वाला भी कितना प्रेम से दोनों की वीडियो सुट किया ह इस वीडियो में देख सकते हैं एक चीता का उपर दूसरा चीता कैसे हमला करता है और दोनों की जंग जबरदस्त चलती है अगले वीडियो में देखेंगे आपकी एक टाइगर दूसरे टाइगर से किस तरह से लर रहा कोई किसी से कम नहीं है इसमें पता ही नहीं लग रहा कि कौन जीते है कौन नहीं कौन नहीं जीतेगा यहां पे दो सेर आपस मिल रहे हैं यह कह रहे हैं कि जो सेर नी है उसको मैं रखूँगा दूसरा वाला करह मैं रखूँगा यह दोनों मर्द भालू लड़ रहे हैं कि एक औरत भालू के चक्कर में ये दोनों मर्द भालू लर रहे है ये पहारी पहारी सेर जो है ये भालू के आमना सामना होता रहता है इन दोनों का जहां पे पहारी भालू होते है वहां पे ये पहारी सेर भी होते है तो इन लोग की लड़ाई हरमेशा देखनों को मिलती है इस वीडियो में देख सकते हैं किस तरह से पहारी सेर जो है भालू से पीछा छोड़ा के और भागता है अगले वीडियो में देखेंगे भालू जान बचाने के लिए पेर पचरता है लेकिन भालू नीचे गिर जाता है और पहारी सेर जो है उस पर हमला करता है फिर भी उसके लड़ने के अलावा कुछ नहीं रहता है भालू को और लड़ता है आपस में दोनों ये दोनों लड़ते हैं और पहारी सेर को यहां से भागना पड़ता है इस वीडियो में देख सकते हैं पहारी सेर और भालू दोनों आपस में कैसे लग रहे हैं भालू का साइज बरा होने करण सेर अपनी जान बचा के भागता है पहारी सेर के बच्चे पर ये भालू हमला कर रहा था इस वीडियो में तो इसकी माँ जो होती है, भालू पे अटैक कर देती है, और भालू को ड्रााने लगती है, बोलते हैं कि आखिर मां तो मां होती है, अपने जान पर खेल कर अपने बच्चे की जान बचा लेती है, इस विडियो में देख सकते हैं एक चीता को ओपर तीन सेर कैसे बढ़े यहां पर तीन सेर मिल करके एक तेंदिवों को मारने के फिराग में थे कुछ देर रेष्ट फरनाने के पीछे एक सेर आता पीछे से तो सेर नी उसके उपर जपटा मार के साइड कर देती है बुल दे कि तुरे हैं दे हम लोग देख लेंगे और सेर भी फिर भी घुर घुर आता जाता है फिर दुबारा आटे करता है लेकिन सेर नी फिर दुबारा उसको हटा देती है इस वीडियो में देख सकते हैं किस तरह से एक चीता और एक देखने में बहुत ही फुर्तीले और चलाक किसम के जानवर होते हैं इसकी रफदार जो होती है बहुत तेज होती है अब जंगल में सिकारी कम होने के सिकार सिकार कम होने के कारण ये लोग आपस में ही लर रहे हैं ये देख सकते हैं एक चीता दूसरे चीता को कैसे दबोच कर उसकी जान निकाल देता है कुछ दिन के बाद ऐसा देखने के मिले या कि जंगल में बहुत ही कम जानवर बचेंगे कि ये आपस में मार कर खाने में लगे हुए हैं इस वीडियो में देखेंगे कि एक सेर के पीछे एक भालू पड़ जाता है पता नहीं उस सेर के पास क्या रहता है उसको लेने के लिए भालू उसके पीछे पड़ जाता है लेकिन कुछ देर के बाद सेर ऐसा जपटा मारता है भालू के उपर कि भालू यहां से जान बचा के भागने में अपनी भलाई समझता है दोस्तों आगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजिए और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहें और इस वीडियो को लाइक कर दिजेगा चैनल को सस्क्राइब करने के बाद बेल घंटी को दबा दिजेगा मिलते हैं अगले वीडियो में जब तक के लिए नमस्कार